हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज फिर से आ गई हूँ बहुत ही यूजफुल सी वीडियो लेकर आप सभी के बीच। तो आज की मेरी वीडियो रेसिपीज़ को लेकर है। तो भाई दाल हम सभी को पसंद होती है और दाल में बहुत सारे प्रोटीन विटामिन्स होते हैं जो कि हम सभी को पता है। दाल बहुत हेल्दी होती है। बट देखिए क्या होता है कि जब हम कभी अरहर की दाल बनाते हैं, देखिए इतनी पॉलिश वाली दाल होती है, चमकदार, देखने में हमें अच्छी लगती है कि काफ़ी अच्छी दाल है, बहुत सुंदर है, कलर बहुत अच्छा दाल का है, तो देखकर हम मार्केट से ले आते हैं। बट क्या होता है, इस पर जो होता है बहुत ज़्यादा केमिकल और कलर्स लगे हुए होते हैं। देखिए इतनी पॉलिश वाली दाल जो होती है, ये नॉर्मल नेचुरल जो दाल होती है वो इतनी पॉलिश वाली चमकदार कभी नहीं होती। तो हमें क्या करना है, दाल को कभी भी साथ के साथ धोकर नहीं चढ़ाना है। अरहर की दाल को हमेशा पहले अच्छे से धो लीजिए। देखिए कितना आपको दिखेगा कि पीला पीला सा कलर इसका छुटेगा। अगर आप साथ के साथ धो देते हैं तो पूरी तरह से नहीं निकल पाता है। तो आप किसी भी दाल को बनाने से पहले कम से कम आधा घंटा भिगो कर रख दीजिए। उससे दो फायदे होंगे, एक तो आपकी दाल बहुत जल्दी से बन जाएगी, आपका टाइम भी बचेगा और आपकी गैस की भी बचत होगी। जहां आपकी दाल दो से तीन सीटी में बनती है, वहां आपकी दाल एक ही सीटी में बनकर तैयार हो जाएगी। तो इस तरीके से अरहर की दाल को पहले भिगो कर रख दीजिए कम से कम बीस मिनट या आधा घंटा पहले। उसके बाद आप देखेंगे दाल आपके अच्छे से फूल जाएगी और एक सीटी में ही आपकी दाल तैयार हो जाएगी। दूसरा क्या करना है आपको, जब भी कभी अरहर की दाल बनाएं उसमें थोड़े से मेथी दाने जरूर डाल दीजिए। उससे क्या होगा कि अरहर की दाल जैसे कुछ लोगों को नुकसान देती है तो वो नुकसान नहीं देगी और दाल आपकी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तीसरा क्या करना है आपको, दाल के ऊपर से जो ये झाग आते हैं, कभी भी इन झाग से ही दाल नहीं बनानी है। दाल को बनाने बनाते टाइम हमेशा ये ध्यान रखिए, कोई भी दाल आप बना रहे हैं पहले उसका इस तरीके से उबाल उतार दीजिए। देखिए इस उबाल से क्या होता है, इस उबाल से काफ़ी सारी बीमारियां हमारी बॉडी में हो जाती हैं। पहले आपने देखा होगा गांव में कभी भी दाल बनती थी तो हारे में बनती थी, खुले जो मिट्टी के बर्तन होते थे तो उसमें इस तरीके से दाल का उबाल उतार दिया जाता था। आजकल क्या होता है, थायराइड आप देखेंगे हर लेडीज़ को थायराइड की प्रॉब्लम है, तो वो इस दाल के उबाल की वजह से भी होती है। आपने पहले कभी थायराइड की इतनी प्रॉब्लम नहीं सुनी होगी। इसके बाद आपको उबाल उतारने के बाद आपको हल्दी डालनी है और उसके बाद कुकर को बंद करना है। तो ये था दाल बनाने का तरीका। चलिए देख लेते हैं चावल बनाने का तरीका। देखिए चावल हम सभी को पसंद होते हैं, बट खांसी कोल्ड में हम चावल खाने से थोड़ा सा डरते हैं, रात को खाने से डरते हैं। तो चावल जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो चावल आपको कभी भी नुकसान नहीं देंगे। तो चावल बनाने के लिए सबसे पहले भगोने में पानी चढ़ा देना है और उसके बाद पानी में उबाल आने का वेट करना है। जब तक पानी में उबाल आ रहा है तब तक हम कुछ खड़े मसाले निकाल लेते हैं। तो खड़े मसालों में मैंने तेज़पत्ता ले लिया है, पीपल का टुकड़ा ले लिया है और काली मिर्च ले ली है, चार से पाँच लौंग ले ली हैं और ले लिया है करी पत्ता। आप चाहें तो दालचीनी और बड़ी इलायची भी ले सकते हैं। जो भी आपके पास खड़े मसाले हैं आप वो मसाले ले सकते हैं। उसके बाद पानी जब आपका गर्म हो जाएगा तो उसमें ये मसाले डाल दीजिए। देखिए ये मसाले डालने से क्या होगा, आपके चावल जो नुकसान देते हैं वो बिल्कुल भी नुकसान नहीं देंगे, फ़ायदा ही करेंगे।
तो इसके बाद चावलों को कभी भी बनाएं तो आधा घंटा एक घंटा पहले भिगो कर रख दीजिए, उससे आपके चावल बहुत ही खिले खिले बनेंगे। और देखिए मांड निकाल कर जब इस तरीके से हम चावल बनाते हैं, चावल कभी भी नुकसान नहीं देते हैं। लेकिन मांड बना निकाल कर जब चावल बनाते हैं तो आपको नाइन्टी परसेंट चावलों को पकाना है, दस परसेंट कच्चा रखना है। उसके बाद इस तरीके की स्टील की छन्नी ले लीजिए और नीचे कोई भी बर्तन लगा दीजिए। उसके बाद इन चावलों को इसमें निकाल दीजिए और फटाफट से गर्म चावलों को आप वापस से उसी बर्तन में पलट दीजिए जिसमें आपने बनाया और उन्हें ढककर रख दीजिए। आप देखेंगे दस मिनट के बाद आपके चावल खिले खिले और मुलायम बनेंगे और खाने में ये बहुत टेस्टी भी लगेंगे और नुकसान बिल्कुल भी नहीं देंगे। आप चावल इस तरीके से बना सकते हैं, चाहे दिन में चाहे रात में चाहे किसी भी दाल के साथ, डरने की ज़रूरत नहीं है। चलिए बढ़ते हैं मेरे अगले टिप्स की तरफ। अगला टिप्स है मेरा केले के छिलकों को लेकर। देखिए जब कभी हम केले लाते हैं घर में तो कभी कभी क्या होता है, केले के छिलके बहुत ही सुंदर होते हैं देखने में, तो साथ के साथ जब पूरी फैमिली केले खाती है काफ़ी सारे छिलके इकट्ठे हो जाते हैं। तो आप इन छिलकों की सब्जी बना सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगती है खाने में और बहुत आसानी से बन जाती है। तो किस तरीके से बनानी है चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपके केलों के साथ साथ आपके छिलकों का भी यूज हो जाएगा। तो केले के छिलकों को बिल्कुल बारीक बारीक काट लेना है। उसके बाद बहुत अच्छे से उन्हें धोना है चार से पाँच बार और उसके बाद आलू छील कर एक साथ केले के छिलके और आलू को उबाल लेना है। यहाँ पर देखिए मैंने आलू और केले के छिलके को अच्छे से उबाल लिया है। अब इन्हें ठंडा होने का वेट करेंगे और आलू को निकाल लेंगे अलग और केले के छिलकों को अलग। तो फ्राई करने के लिए हमें प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च काट लेनी है खूब सारी, जिससे कि जो ये हमारी सब्जी है बहुत टेस्टी सी बनेगी। तो काफ़ी सारा काट लीजिए अच्छे से सामान। अब देखिए ये केले के छिलके और आलू मैंने ठंडा होने के लिए छन्नी में निकाल दिए थे। अभी मैं आलू अलग निकाल लूँगी। पहले आलू निकालेंगे, आलू को मैश कर लेंगे हाथ की हेल्प से या फिर मैशर की हेल्प से। और उसके बाद केले के जो छिलके हैं उनका पानी अच्छे से निकाल कर हाथ की हेल्प से हमें उन्हें भी इसमें मिक्स कर देना है। तो आलू मैंने सारे मैश कर लिए हैं। अब ये देखिए जो छिलके हैं इनका भी अच्छे से पानी निकाल देंगे हम सारा और उनको भी मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। चलिए ये तो मिक्स हो गए हैं, अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए एक ले लेंगे हम कढ़ाई या फिर फ्राई पैन, जो भी आपके पास हो। अब इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। तेल डालने के बाद अच्छे से गर्म करेंगे और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद उसमें डाल देंगे हम मेथी दाना।
तो तेल यहाँ पर गर्म हो गया है, इसमें डाल दिया मैंने अब ये मेथी दाना। मेथी दाना को चटकने के बाद थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हम जीरा। अब जीरे को चटकने के बाद इसमें हम जो सामान हमने काटा था, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, वो सारा सामान इसमें ऐड कर देंगे। देखिए कुछ चीज़ें होती हैं जो कि बिना टमाटर के ही अच्छी लगती हैं, तो इसमें टमाटर अच्छा नहीं लगता है, टमाटर मत डालिएगा। इसमें प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, ये चीज़ें आप डाल लीजिए, इसी से इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से धीमी धीमी आंच पर भून लेंगे। अब जब तक हमारे धीमी धीमी आंच पर प्याज भून रही है तब तक हम मसाले एक कटोरी में मिक्स कर लेंगे। सबसे पहले मैंने इसमें डाल दिया है नमक, स्वाद अनुसार सब्जी की क्वांटिटी के हिसाब से डालिएगा। उसके बाद डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा डाल दिया इसमें सौंफ का पाउडर। तो ये सारे मसाले मैंने एक साथ मिक्स कर लिए। इससे क्या होगा कि जब हम बार बार सारे सामान डालते हैं तो हमारे कुछ मसाले जल जाते हैं और कुछ ठीक रह जाते हैं। तो इस तरीके से क्या होगा, आपकी सब्जी जल्दी भी बन जाती है और मसाले सारे बढ़िया सा फ्लेवर आता है सारे मसालों का एक साथ मिक्स करने से। तो जब भी मैं कभी सब्जी बनाती हूँ इसी तरीके से मसाले सारे मिक्स कर लेती हूँ और उसके बाद मेरा काम बहुत जल्दी से आसानी से ख़त्म हो जाता है। तो सारे मसाले मैंने मिक्स कर लिए हैं। अब देखिए ये भुन गया है तो सारे मसालों को एक साथ इसी में डाल दूँगी। अब डालने के बाद इसे अच्छे से भून लेंगे और जब अच्छी सी खुशबू आने लगेगी उसके बाद जो हमने आलू और छिलके मैश करके रखे हुए हैं इनको मिक्स कर देंगे। अब ये देखिए बढ़िया से मिक्स कर दीजिए और ये हमारी आलू और केले के छिलके की भुर्जी तैयार हो गई है। आप इसे किसी भी दाल के साथ या ग्रेवी वाली सब्जी के साथ या फिर ब्रेकफास्ट में पराठों के साथ बना सकते हैं। तो ट्राई कीजिए आप भी ये वाली रेसिपी। और आप सभी को आज की मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कल फिर मिलूंगी ऐसी ही एक यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.